मुझे एक बास समझ में नहीं आती आइंस्टाइन न्यूटन और नुजाने कितनी महान हस्तिया स्ट्रीट लाइट्स के नीचे या मोमबती के रौश्णी में क्यों पढ़ते हैं ये लोग दिन में क्या टाइम पास करते थे? कमाल है चलिए तो स्वागत कीजे हमारे कामडी चैंपियन्स का बादब बामुलाइदा होच यार शेंचाय आलम अपना अलाउस्मेंट खुद करकर पदा रहे हैं ते कर होच पैसर चाएं याЗ कर दे तुम क्या चाहते हो के बाश्चा अपना तबला खुद भाड़ दे? पहले तो हमारे जमाने में नकारे बजा करते थे तुम क्या घर के बरतन बजा रहे हो वैसे आज हमारे दर्वार में कोही भी नहीं क्या हो गया है कैसा जमना आ गया है कि बाश्चा को खुद अपना अनॉंस्मेंट करके आना पड़ा है हमारे दर्वारी कहा है दर्बारी जिल्ले सुभानी मैं आगे था डाकू पीछे थे वो क्योंके तुम आगे और डाकू कैसे पीछे हो गए जिल्ले सुभानी में जिस घोले पर गया था वो घोला नहीं था घोली थी जिल्ले सुभानी हमें एक बाद बताई जाएं जी जी जब हम अपने इलाके से गए थे तो हमारे इलाके में एक भी बच्चा नहीं था तीस साल बाद हम आए, तो बच्चे ही बच्चे, इतने बच्चे है, इसकी क्या वज़ा है? जिल्ल सुभानी, हमारी रियाया आपके इस्तिक्माल के लिए बरसों से तेयारी कर रही थी जल्बारी जिल्ले सुभानी हमारे हागर जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं अपना मूँ थोड़ी देर के लिए हमें दे दीजिए क्यों क्या करूगे इस्कूल में दिखा के बच्चों की फीज माफ करानी है जिल्ले सुभानी घुठा हमें ये बताए जाए क्या हमारे हाति कहा है उन में से हुआ निकाल के मैंने अलमारी में रख दिये है ये क्या बकवाफ है हमारा बेटर शेकू कहा है शेखु बोवी डारलिंग के साथ जूचो बाड़ी पे इन्जोई करने के आए दर्बारी जी मलबारी आज हमारा दिल चाह रहा है नहीं जिल्ले सुबानी नहीं दर्बारी आज हमारा दिल चाह रहा है जिल्ले सुबानी मैं ऐसा लड़का नहीं हूँ आज हमारा दिल चाला है कि अनार कली का रक्स देखा जाए जिल्ले सुभानी अनार कली में महल में नाचने से इंकार कर दिया है वो क्यों वो के दिए कि आप भूगड में डांस देखते हो पेसे तो देते नहीं हो जिल्ले सुभानी जी जान कि अमान पाऊं तो कुछ अर्ष करूं अर्ष करो कभी सीमिंग कुल में नहायो नहाय अंदर से गीले निकलते हो सूके जाइद बात है गीले निकलेंगे तो गीला तो में भी निकलता हूं तुम का यह के बादशाओ करवारी जी हम तुमसे ये कहना चाहते हैं कि शेकु तो अनार कली का रख देख कर उस पे आशिक हुआ था ये सलीम का चुछोरा बंद था अनार कली तो शेकु को अपना चोड़ा भाई समझती थी कलपारी जी शेकु तो उसके चक्कर में था चक्कर में तो आप भी थे बाश्चा सलावाई दरभाई ये हम पर इल्जाम है हमने अनार कली को दीवारों में चुनवा दिया था चूल बोलते हैं आप चूल बोलते हैं आप दीवार तो सिर्फ आगे से चुनवाई थी पीछे से तो आप अनार कली को साइकल पे लेकर कल्टी हो गए थे तरभारी हम अनार कली पे क्यों नजर रखेंगे शेकु हमारा एक ही बेटा था तो इसमें हमारा कसूर है एक ही बेटा था तो इसमें आप की सुस्ती है हमारा क्या फाल दे हमने क्या शरत लगाई थी कि दूसरा होगा दूसरा होगा दूसरा होगा जर्वारी हमारी इज़त करो हमने कभी अपने बाप की इज़त नहीं की तुम किस ख्याद के कद्दू हो जर्वारी हम तुम्हारा सर कलम कर देंगे सर कलम बाद में कीजिगा पिले ये वाली कलम छोड़ी कर दो जर्वाई हमारी नजरों के सामने से दूर चले जाओ तुम चले जाओ तुम यह क्या चार भाई ख़ली करके नहा रहे हो जर्वाई निकल जाओ मैं जा रहा हूँ जिल्ले सुमानी ओए और तुम देखना तुम्हारे खाब में आगे तुमको जलील करूँ आ निकल जाओ तुपा हो जाओ जाने से पहले जिल्ले सुमानी एक बात केना चाहता हूँ कहो मैं आपका वफादार नोकर हूँ हाँ खुदा के लिए आप हमारा सर कलम कर दीजिए क्यों हमने मलका आलिया को नहाते हूँ देख लिया है तुम ने तुमने मलका आलिया को नहाते हूँ देख लिया है जी जिल्ले सुमानी लाओ दो सो रुपे दो वाशा बेगे रहते में झाल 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 झाल